नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ABS classes में। दोस्तों आज हम बात करेंगे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान का, जिसमें इसरो इसरो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से बनाया गया है। यह एक संस्था है जो अंतरिक्ष से संबंधित है और इसमें से एक दो क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। प्रत्येक एग्जामों की हम बात करें तो यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है। जैसे अभी जो वर्तमान में होने वाला संविदा शाला शिक्षक वर्ग तीन का मध्य प्रदेश का और कुछ राज्यों में हो चुका है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रेलवे विभाग में भी सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। अंतरिक्ष से दो से तीन क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। तो हम बात करते हैं आगे कि जो यहाँ कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं और किस प्रकार से इसरो से संबंधित जो हमारा है उसमें, तो हमारा जो सिलेबस चल रहा है, तो यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए और चलते हैं वीडियो की ओर, देखते हैं कि किस प्रकार से कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसरो, इसरो में यह है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। वैसे फुल फॉर्म यदि कभी पूछता है तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन बन जाता है। दूसरी बात इसका बनता है कि आदर्श वाक्य क्या है, यहाँ पे पॉइंटेड है, आदर्श वाक्य क्या है। तो आदर्श वाक्य इसका जो है मानव जाति की सेवा में, मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हमने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के बारे में बताया और कौन से सन में, किस सन में कौन कौन सी संस्थाएं बनाई गई, कौन से विभाग खोले गए और कौन सा जो है परीक्षण किए गए, तो उसके बारे में हमने बात किया था। अब हम बात करेंगे इसमें से जो संबंधित है कि मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, ये जो है आदर्श वाक्य है किसका, इसरो का। हर एक संगठन का एक आदर्श वाक्य होता है, ठीक है। तो हम बात करते हैं कि इसकी स्थापना जो हुई थी, ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा यदि क्वेश्चन पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है कि स्थापना कहाँ हुई थी और कब हुई थी, ठीक है। तो स्थापना इसकी उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, पंद्रह अगस्त को, पंद्रह अगस्त को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई थी, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। संस्थापक इसके विक्रम साराभाई थे। उस टाइम पे जो ये बनाए बनाए गए थे विक्रम साराभाई, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए और इसका स्थापना किए थे। उसके बाद हम बात करते हैं कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन मुख्यालय जो कहाँ है, तिरुवनंतपुरम में है। तो ये भी बनाया गया था कि विक्रम साराभाई उस टाइम पे जो संस्थापक थे उन्हीं के नाम में एक स्टेशन बनाया गया था। कौन सा? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन मुख्यालय। तो इस मुख्यालय का मुख्यालय कहाँ पे है? ये तिरुवनंतपुरम केरल में है। ये जो हमारा जैसे इंडिया का मैप है तो इंडिया में कुछ इस प्रकार से हमारे इंडिया यहाँ पे, तो ऐसे यहाँ पे जो केरल है यहाँ पे बनाया गया था, तिरुवनंतपुरम में बनाया गया था। क्या? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन। अब हम बात करते हैं कि इसरो के जो स्थापित कहाँ किया गया था और अभी वर्तमान में भी इसरो कहाँ पे स्थापित है। तो इसरो का जो उपग्रह केंद्र का मुख्यालय जो है, मुख्यालय है वो बेंगलोर में है। इसरो का जो मुख्यालय वो बेंगलोर में है और जो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष स्टेशन है वह है तिरुवनंतपुरम में। इसरो का एक और क्वेश्चन जहाँ से आता है, इसरो जल जड़त्व प्रणाली इकाई का मुख्यालय कहाँ है? वो है तिरुवनंतपुरम में। ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम बात करते हैं कि इसरो में ही एक INTRICS नाम की जो संस्था है तो वो उसका मुख्यालय कहाँ है और उसमें कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो INTRICS के बारे में भी आपने बहुत सारा सुना होगा, तो INTRICS के बारे में भी थोड़ी सी बातें हम कर लेते हैं। और इस प्रकार से कुछ उसके वर्णन किए गए हैं यहाँ पे। INTRICS, INTRICS में है इसरो की वाणिज्यिक इकाई है, मतलब इसरो से ही जुड़ा हुआ एक वाणिज्यिक इकाई कहते हैं, जिसमें से जैसे कुछ नए बनाए जाते हैं, ठीक है। इसका मुख्यालय जो है बेंगलोर में है, कुछ पार्ट जैसे बनाए जाते हैं। तो इसमें से ये क्या होता है कि जो विदेशी हैं, विदेशी से जो भी पैसे आते हैं लेखा जोखा से, तो उनको क्या है कि उनके लेखा जोखा करता है, ठीक है। तो इसमें पढ़ते हैं कि इसरो भारत के सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजता है, इसी के साथ ये विदेशी सैटेलाइट को भी अंतरिक्ष में भेजता है। जैसे जो इंडियन का सैटेलाइट है उसको भेजने का काम करता है और INTRICS, ठीक है। और उसके बाद कुछ जैसे कि पड़ोसी राज्य हैं या फिर कोई पड़ोसी जो देश हैं, सॉरी पड़ोसी देश जो हैं, तो वो एक गरीब होने के कारण उनके पास इतना पैसा नहीं होता और मुख्यालय नहीं हो पाता, तो वे भी क्या चाहते हैं कि हम भी अंतरिक्ष में कुछ भेजें। तो वो क्या करते हैं कि भारत से सहयोग कर सहयोग मांगते हैं और भारत उनको आश्रय देते हुए सैटेलाइट को लॉन्च कराता है। तो उसमें से कुछ पैसे आते हैं और उन पैसों को, उन पैसे का जो लेखा जोखा करता है INTRICS करता है। तो विदेशी INTRICS विदेशों से आए पैसों का लेखा जोखा करता है। तो ये भी ये हो गया INTRICS. नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इसके जो कुछ और क्वेश्चन हैं। एक क्वेश्चन है कि इसरो के प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था? इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? विक्रम साराभाई, और संस्थापक भी विक्रम साराभाई ही थे। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि संस्थापक कौन थे और अध्यक्ष, तो इसमें कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है, दोनों का विक्रम साराभाई थे। और इन्हें महत्वपूर्ण रूप से जाना जाता है, अंतरिक्ष के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा कार्य करने वाले माने जाते हैं। इन्हें भारत में अंतरिक्ष का पितामह भी कहा जाता है, अंतरिक्ष का पितामह कहा जाता है इन्हें।
अंतरिक्ष का पितामह किसे कहा जाता है? विक्रम साराभाई को, क्योंकि ये संस्थापक थे और प्रथम अध्यक्ष भी माने जाते हैं और सबसे ज़्यादा समय बिताने वाले भी थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं भारत द्वारा जो एक उपग्रह भेजा गया था, प्रथम उपग्रह, उसकी हम बात करते हैं। भारत द्वारा जो प्रथम उपग्रह भेजा गया था आर्यभट्ट, उसका नाम आर्यभट्ट था, हमने अभी बात किया था पिछले वीडियो में, तो उसके बारे में हम डिटेल से जाने थे। जो 11 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को पृथ्वी पर वापस आ गया था। ये जो भेजा गया था, ये भेजा गया था, इसकी हम बात करते हैं कि जो हमारा आर्यभट्ट है वह 1975 में भेजा गया था, उन्नीस अप्रैल उन्नीस अप्रैल 1975 को भेजा गया था और जो 11 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को पृथ्वी पर वापस आ गया था। तो ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको भी याद करने की बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट हम बात तो इस प्रकार से जो यहाँ पे इसरो के महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम जाने, और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।